पाकिस्तान अधिकृत कश्पीर को लेकर केंदिर ग्रह मंत्री अमिशा के बयान पर लोगसभह में कांग्रिस के निता अधिरंजन चौधरी ने पलटवार किया है चौधरी ने पियमोदी और अमिश्या को हिंदुस्तान का बाहदुर बता कर तंच कसा है और चुनोती दी है तो क्या कहा है कॉंग्रेस निता ने देखते हैं ये रिपोर्ट ग्रह मंत्री अमिश्या के लोकसभा में दिये बयान पर सियासी बहस चुड़ी हुई है अब इसको लेकर कॉंग्रेस निता ने कहा कि पियोके से एक सेब लाकर दिखाओ अगर हिम्मत है तो 2024 के चुनाव से पहले पियोके को छीन लो सारे देश की वोट बिजेपी को मिलेंगे बता दे की एक दिन पहले केंद्री ग्रह मंत्री अमिश्या ने पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर याने पियोके के मुद्दे के लिए पूर्वफरधार मंत्री जवाहर लाल नहरू को जिमेदा ठैराया था अमिट शा का कहना था कि जमु कश्मीर को नहरू की दो गलतियों के कारण नुकसान उठाना पड़ा पहला युद्ध विराम की घोशना करना और दूसरा कश्मीर मुद्दे को संयुक्तुराश्ट में ले जाना अब इसी बयान पर अधिरंजन चौधरी ने बिजेपी और अमिर्शा को घेर लिया है। उन्होंने कहा ये कोई छोटा वामला नहीं है। इस पर दिन भर सदन में चर्चा होनी चाहिए। 2019 में जब 370 हटाया गया तब अमिर्शा ने पियोकी सियाचीन को लिकर कहा कि उसे वा वापस लाया जाएगा। पियोकी को वापस लाने में भाशपा पार्टी और इन्हें परधार मंत्री ग्रह मंत्री को किसने रोका। अगर हिम्मत है तो आप पियोकी छीन कर लाकर दिखाईए। जो काम कॉंग्रिस नहीं कर पाई आप करके दिखाईए। लोकसभा में कॉं संशोधन विधेक 2023 और जमूर कश्मीर पुनरगठन संशोधन विधेक 2023 पर चर्था में भाग लेते वे अधिरंजन चौधरी ने ये बात कही इन दोनों विधेकों को ध्वानी मत से पास भी करा दिया गया है डिबी लाइफ की रिपोर्ट